Hello students, NK Mittal law class में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर Indian Evidence Act, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें आज हम यहाँ पर अपनी फर्स्ट क्लास स्टार्ट करेंगे और इसके रिगार्डिंग आज ही हम यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। आज हम यहाँ पर Section 6 को कवर करेंगे। Section 6 जो कि अपने आप में ही एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज हम यहाँ पर डॉक्ट्राइन ऑफ Res Gestae की क्लास कंप्लीट करेंगे, डॉक्ट्राइन ऑफ Res Gestae। तो चलिए फिर आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। आप सभी जानते हैं Section 6 जो कि डॉक्ट्राइन ऑफ Res Gestae को बताता है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लेसन को स्टार्ट करें उससे पहले हमें Res Gestae का मीनिंग पता होना बहुत ज़रूरी है। यह जो वर्ड है Res Gestae, यह एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब होता है थिंग्स डन, जो काम किया गया है। याद रखिएगा इसके मीनिंग को, क्योंकि कई बार ऑप्शनल पेपर में इसका मीनिंग भी पूछा गया है। Res Gestae का मीनिंग लैटिन टर्म है जिसका मीनिंग है थिंग्स डन, जो काम किया गया है। चलिए ठीक है, लेसन की शुरुआत हम एक एग्जाम्पल से ही करते हैं ताकि अपने बात को बहुत क्लियरिफाई और सिंपल तरीके से आप तक पहुंचा सकें। एग्जाम्पल देखिए, Section 6 का ही इलस्ट्रेशन है ये है। इसमें जो ए था उसने बी को पीट पीट कर मार डाला, ठीक है। जिस समय ए बी को पीट रहा था वहां पर उस समय क्राउड थी, वहां पर उस समय भीड़ खड़ी हुई थी, क्राउडिंग थी वहां पर। अब यहाँ पर बात समझना, जिस समय at the time, at the time, जिस टाइम पर ए बी को पीट रहा था उस टाइम पर ए के द्वारा कोई स्टेटमेंट बनाया गया, या फिर जिस टाइम पर बी को पीटा जा रहा था उस टाइम पर बी के द्वारा बनाया गया कोई स्टेटमेंट, या जिस टाइम पर ए बी को पीट रहा था उस टाइम पर वहां पर मौजूद भीड़ क्राउड के द्वारा बनाया गया कोई स्टेटमेंट, बात समझते चलना, या फिर ठीक उससे पहले या ठीक उस घटना के घटित होने के ठीक बाद या ठीक उससे पहले बनाया गया कोई स्टेटमेंट। कहने को अपने आप में वो फैक्ट इन इशू नहीं है, लेकिन वो उसी ट्रांजिशन के अंतर्गत बनाया गया है। पूरा लेसन कंप्लीटली समझना, वो उसी ट्रांजिशन के तहत बनाए गए स्टेटमेंट हैं, चाहे तो घटना घटित होने के वक्त पर हो या उसके ठीक पहले या ठीक बाद में हो।
तब ऐसे स्टेटमेंट जो कि फैक्ट इन इशू नहीं है लेकिन उसी सेम ट्रांजैक्शन का एक पार्ट है, तो वो भी रेलिवेंट माने जाते हैं। इसी बात को डॉक्ट्राइन ऑफ Res Gestae कहा जाता है। चलिए इसके लिए आज हम लीडिंग केसेस के माध्यम से इसे क्लियर करेंगे। सबसे पहला इसमें केस आएगा रटन वर्सेस क्वीन का केस है। समझना आप, मैं बार बार कह रही हूँ इस वीडियो क्लास को पूरा कंप्लीट समझिएगा तभी ये लेसन आप समझेंगे। केस रटन वर्सेस क्वीन, इस केस में हस्बैंड पर अपनी पत्नी की ही मर्डर का आरोप था। इस केस में फैक्ट्स क्या थे वो समझो। इसमें पत्नी ने, वाइफ ने टेलीफोन ऑपरेटर को फ़ोन लगाया और कहा कि उसे पुलिस चाहिए। उसने पुलिस हेल्प के लिए टेलीफोन ऑपरेटर से कहा। यहाँ पर वह टेलीफोन ऑपरेटर कुछ समझ पाती इससे पहले ही उस फोन करने वाली महिला, कौन, पत्नी, वाइफ ने अपना एड्रेस बताया और फ़ोन डिस्कनेक्टेड हो गया। बताए गए एड्रेस पर जब पुलिस पहुंची तो देखा वहां पर उस महिला की डेड बॉडी थी और उस महिला के हस्बैंड का यह कहना था कि बाई एक्सीडेंट, मतलब गलती से गोली चल गई और वो पत्नी उसकी मर गई। पर यहाँ पर यह माना गया, यह डिसाइड करा गया कि उस पत्नी का, उस महिला का टेलीफोन ऑपरेटर को फ़ोन करना, अपने लिए पुलिस की मदद मांगना, यह सब बातें रेलिवेंट मानी गईं और उस महिला के मर्डर जो हुआ था उसके ट्रांजैक्शन का ही एक भाग मानी गई। क्योंकि आप खुद समझो, क्योंकि अगर ये एक्सीडेंट होता, जैसे उसके पत्नी, पति ने कहा था, उसके हस्बैंड ने कहा था, अगर ये एक्सीडेंट होता तो भैया वो महिला फ़ोन क्यों करती, उसे पता कैसे चलती, एक्सीडेंट से पहले पता नहीं चलती हमारे संग कुछ होने वाला है। इसलिए उस महिला का टेलीफोन ऑपरेटर को फ़ोन करना, पुलिस की मदद मांगना, यह सब बातें उसी एक ट्रांजैक्शन का पार्ट है और अपने आप में रेलिवेंट मानी गई हैं। देखिए मैंने आपसे पहले भी बताया था, जब मैंने आपको अभी ये वाला इलस्ट्रेशन बताया था, मैंने आपको उस वक्त भी कहा था कि कई बार घटनाएं जब घटित होती हैं तो उसी टाइम पर, जिस वक्त वो घटना घटित हो रही है ठीक उस टाइम पर या उससे ठीक पहले या उसके बाद में, तुरंत बाद ही कोई स्टेटमेंट बनाना तो वो रेलिवेंट होगा। लेकिन हमें ध्यान यह रखना है कि जो स्टेटमेंट बनाया गया है ना, वो इतनी देर बाद ना बनाया जाए कि काम खत्म होने के एक लंबे समय के बाद बनाया गया है, मानो वो कहानी के रूप में बनाया गया है, तब वो रेलिवेंट नहीं होगा। इसी के रिगार्डिंग केस था एक आर वर्सेस वेडिंग फील्ड का केस था। समझ लो इस केस में क्या था।
इस केस में एक महिला जिसका गला, थ्रोट, उसके गले पर घाव था, उसका गला कट गया था, काटा गया था, और वह कमरे से बाहर आई चीखती हुई और अपनी आंटी से जाकर, जो उसकी रिलेटिव थी एक महिला, उनसे जाकर बोली कि देखो वेडिंग फील्ड ने उसके संग यह क्या कर दिया है। यहाँ पर उस महिला का यह स्टेटमेंट एक्सेप्ट नहीं करा गया, इनएडमिसेबल करा गया। क्यों? क्योंकि जिस समय जिस समय वह व्यक्ति उसको मारने आ रहा था उस समय उस महिला ने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। अगर उस टाइम पर वो कुछ बोली होती तब वो रेलिवेंट होता, लेकिन उसने पूरा एक्ट हो जाने के बाद कुछ बात कही थी तब वो रेलिवेंट नहीं है। मैं पहले ही बताया था, फिर दोबारा बता रही हूँ, Res Gestae के तहत एट द टाइम, जिस टाइम पर वो घटना घटित हुई है ठीक उसी टाइम पर, उस ड्यूरिंग, उस टाइम के दौरान, ड्यूरिंग आ रहा है यहाँ पर, ड्यूरिंग दैट टाइम, या फिर ठीक उससे पहले या ठीक उसके बाद में, ना कि एक्ट खत्म होने के बाद में। समझ में आ रही है बात? अगर कोई स्टेटमेंट बनाया जाएगा तो वो रेलिवेंट माना जाता है। अब इसमें एक पॉइंट समझ लो, ये वाला Res Gestae जो है ना वो हेयरसे एविडेंस का एक्सेप्शन है। इस पॉइंट को क्लियर करने से पहले ये समझ लो हेयरसे एविडेंस क्या है। ये समझ लो बहुत सिंपल तरीके से। जब भी कोई घटना घटित होती है उस घटना को जिस व्यक्ति ने देखा हो, सपोज करो ए है और उसने कोई घटना घटित होते हुए अपनी आंखों से देखी, ठीक है, ए ने कोई घटना घटित होती हुई देखी, एग्जाम्पल समझो, ए ने कोई घटना देखी और उसके बाद में इसको जाकर इसने अपनी पत्नी से कह दिया। पत्नी ने नहीं देखा, बल्कि जो कुछ ए ने बताया उसने केवल उतना ही रिसीव करा। क्या पत्नी के द्वारा दिया गया एविडेंस मान्य होगा? क्या पत्नी एविड-, अब पत्नी के द्वारा दिया गया एविडेंस ही हेयरसे एविडेंस है, जो कहीं से सुनी सुनाई बातें होती हैं, लेकिन Res Gestae इसका एक्सेप्शन है। कैसे है एक्सेप्शन ये भी समझ लो। इसके लिए आप देखो इसमें आर वर्सेस फॉरेस्ट का मामला है। केस क्या था समझ लो। इस केस में एक व्यक्ति ने केवल एक भागता हुआ ट्रक देखा, एक व्यक्ति ने देखा कि एक ट्रक बहुत तेज स्पीड में उसके से सामने से चला गया है, और पर उसने एक्सीडेंट नहीं देखा जो उस ट्रक ने एक्सीडेंट कर दिया आगे जाकर, वो नहीं देखा, बस इतना देखा कि एक बहुत तेज स्पीड में ट्रक निकल गया है। वह व्यक्ति उस विक्टिम के पास गया जिसका एक्सीडेंट हो गया था। उस विक्टिम ने उसे एक्सीडेंट के बारे में बताया। यहाँ पर उस विटनेस को ये परमिशन दे दी गई कि विक्टिम ने जो बताया था वह इस बात का एविडेंस दे सकता था, क्योंकि विक्टिम के द्वारा दिया गया स्टेटमेंट उसके साथ हुए एक्सीडेंट का ही एक भाग था। इसलिए यहाँ पर Res Gestae को हेयरसे एविडेंस का एक्सेप्शन माना गया है। अब एक काम करो, Section 6 को एक बार रीड कर लो, जितना मैंने बताया था उसको ध्यान में रखो। अब रीड करो, facts which through not in issue Are so connected with the fact in issue as form part of the same transaction are relevant. मैंने पहले ही बताया था, ऐसे फैक्ट जो कि फैक्ट इन इशू नहीं है लेकिन वो सेम ट्रांजेक्शन से कहीं ना कहीं रेलिवेंट है, उस ट्रांजेक्शन से कहीं ना कहीं उसका एक भाग है, तो वो रेलिवेंट माने जाते हैं और हम इसे ही डॉक्ट्राइन ऑफ Res Gestae कहते हैं, जिसका मीनिंग और उससे रिलेटेड जितने भी इसके केस लॉज हमने बताए हैं वो सभी आपको याद करने हैं, समझने हैं। और यह क्लास यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है।